हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का YouTube channel Sri Art Gallery में। दोस्तों आज का जो हमारा क्लास होगा वो प्री हिस्टोरिक आर्ट टॉपिक पर होगा। इसके पिछली क्लास में हम लोग प्री हिस्टोरिक आर्ट टॉपिक के उन प्रमुख चित्रों के ऊपर चर्चा कर चुके हैं और उसी के क्रम में आज के टॉपिक में हम लोग जो चर्चा करेंगे वो हमारा आज का टारगेट होगा कि प्रागैतिहासिक शैल चित्रों के प्रमुख स्थल और उन स्थलों में हम लोग चर्चा करेंगे अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग भारत में कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर हमें वो गुफाएं, वो पहाड़ियां स्थित हैं जहां से हमें प्रागैतिहासिक शैल चित्र प्राप्त होते हैं और उसको हिट करते हुए एग्जामिनर वहां से क्वेश्चन पुटअप करते हैं। तो आइए हम लोग बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का जो टाइटल होगा वो होगा भारत के प्रागैतिहासिक शैल चित्रों के केंद्र। इस पॉइंट को नोट करिएगा और इसके अंतर्गत वो कौन से राज्य हैं उस पर भी ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर संक्षिप्त टिप्पणियां आप लोगों के समक्ष रखूंगा क्योंकि ये जो चैप्टर है प्री हिस्टोरिक आर्ट बहुत ही लंबा चैप्टर है और यहाँ से तमाम एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होते हैं। परंतु दोस्तों यहाँ पर मैं संक्षिप्त में रखूंगा क्योंकि समय का अभाव है। और आज के टॉपिक में हम लोग उन क्षेत्रों को रखेंगे जहां से हमें सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक शैलचित्र प्राप्त होते हैं और सर्वाधिक संख्या में जो प्रागैतिहासिक शैलचित्र प्राप्त होते हैं उन दो राज्यों को हिट करते हैं। तो इसको अगर हम लोग विभाजित कर दें अध्ययन की दृष्टि से तो हमारा पहला जो राज्य होगा वो होगा उत्तर प्रदेश। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये उत्तर प्रदेश है। और दूसरा जो हमारा राज्य होगा वो होगा मध्य प्रदेश। यही दो राज्य हैं जहां से तमाम एग्जाम से क्वेश्चन पुटअप होते हैं और इसमें भी हम लोग सर्वप्रथम उत्तर प्रदेश पर चर्चा करते हैं कि उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां पर भारत में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्र प्राप्त होने का श्रेय दिया जाता है और वह कौन से विद्वान हैं जिन्होंने इन क्षेत्रों में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्र प्राप्त किए थे। आइए बढ़ते हैं आगे। उत्तर प्रदेश का वो रमणीक और समृद्ध जो जिला है उसको हम लोग कहते हैं मिर्जापुर।
इसको याद रखिएगा, मिर्जापुर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये उत्तर प्रदेश का क्या है, जिला है, इसको नोट करिएगा। और इसी मिर्जापुर क्षेत्र में प्रागैतिहासिक शैल चित्र से संबंधित समृद्ध स्थान ये मिर्जापुर रखता है। मिर्जापुर का जो क्षेत्र है बहुत ही भौगोलिक स्तर पर बहुत ही विस्तृत है। दोस्तों, यही उत्तर प्रदेश का वो जिला मिर्जापुर है जहां पर भारत में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक शैलचित्र प्राप्त होने का श्रेय दिया जाता है। और वो श्रेय किसको दिया जाता है शैलचित्र प्राप्त होने का, तो उसको ध्यान दीजिएगा, वो श्रेय दिया जाता है काकबर्ण को। काकबर्ण ने ही, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काकबर्ण ने ही मिर्जापुर, चुनार और चित्रकूट, चित्रकूट आदि तमाम स्थानों से शैलचित्र प्राप्त करते हैं और इन्होंने यहाँ से प्राप्त होने वाले चित्रों का जो इन्होंने विवरण प्रकाशित करवाते हैं वो रॉयल एशियाटिक सोसाइटी में प्रकाशित करवाते हैं और उसको नाम दिया जाता है, ध्यान दीजिएगा, cave drawing in the Kaimur range north west provinces. ये नाम से इन्होंने एक निबंध लिखा। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Cave drawing in the Kaimur range north west provinces नाम से इन्होंने निबंध लिखा और इसका विवरण रॉयल एशियाटिक सोसाइटी में प्रकाशित होता है और इन्होंने ही इन क्षेत्रों से प्राप्त होने वाले शैल चित्रों का विवरण दिया और विश्व और भारत के जो लोग हैं तभी अपने समृद्ध संस्कृति को पहचान पाए और यहीं से हमारी भारतीय संस्कृति का शुभारंभ भी होता है।
दोस्तों यहाँ पर हम लोगों ने काकबर्न का अध्ययन कर लिया। दोस्तों अगर मिर्जापुर की भौगोलिक स्थिति के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो मिर्जापुर जो स्थित है वो विंध्याचल पर्वत श्रेणी के कैमूर पहाड़ी की सोन नदी घाटी में स्थित है। यहाँ पर याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि मिर्जापुर किस नदी घाटी में स्थित है, तो आपका उत्तर होना चाहिए सोन नदी घाटी में। इसीलिए मैंने बताया आप लोगों को कि मिर्जापुर का जो समृद्ध क्षेत्र है वो वर्तमान में विंध्याचल पर्वत श्रृंखला के कैमूर पहाड़ी की सोन नदी घाटी में स्थित है और इसी सोन नदी घाटी में तमाम ऐसी ऐसी गुफाएं हैं जहां पे हमें प्रागैतिहासिक शैलचित्र देखने को मिलते हैं। यहाँ पर हम लोग टारगेट कर रहे हैं मिर्जापुर के अंतर्गत आने वाली तमाम शैलचित्रों को, और मिर्जापुर के अंतर्गत किसको किसको हम लोग अध्ययन करेंगे, वो पहला हम लोग अध्ययन करेंगे भंडरिया, दूसरे पर हम लोग अध्ययन करेंगे लिखनिया। इन सभी को सभी लोग नोट करेंगे। तीसरे पर हम लोग देखेंगे विजयगढ़। ये सभी स्थानों से हमें साक्ष्य मिलते हैं। चौथे पे हम लोग देखेंगे लोहरी। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट होगा वो हो जाएगा बिंडम और कोहबर। और कोई छूट रहा होगा तो मैं आगे भी चर्चा कर लूंगा। तो ये ऐसे ऐसे प्रमुख मिर्जापुर के केंद्र हैं जहां से तमाम आप लोगों को प्रागैतिहासिक शैलचित्र देखने को मिलेंगे। और इनका इंपॉर्टेंट ये है कि चित्र दे दिया जाता है एग्जाम में और पूछ लिया जाता है कि ये किन स्थानों से प्राप्त होते हैं, तो आप लोग इन सभी चित्रों को नोट करिएगा। दोस्तों सर्वप्रथम हम लोग भंडरिया को देखेंगे। तो भंडरिया कहने का तात्पर्य है कि भंडरिया एक प्रसिद्ध नदी है और इस नदी के दोनों तरफ हमें शैलचित्र देखने को मिलते हैं। भंडरिया को हम लोग सोरहो घाट के भी नाम से जानते हैं। यहाँ पर देखिएगा सोरहो घाट। अगर भंडरिया न दे सोरहो घाट दे तो आप लोग टिक इसी को करिएगा, इसको हिट रखिएगा, भंडरिया या सोरहो घाट। और यहाँ से प्राप्त होने वाले जो शैल चित्र हैं उनमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सुप्रसिद्ध चित्र है जो कि प्राप्त होता है, वो चित्र है पहला सुअर के आखेट का चित्र।
दोस्तों ये चित्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करिएगा। ये चित्र आप लोगों के समक्ष है। यह बहुत ही सुप्रसिद्ध चित्र है। इसमें आप लोग देख रहे हैं कि सुअर की जो मुंह है आधी खुली है और अपनी इस अथाह पीड़ा को अभिव्यक्त कर रही है। बहुत ही मार्मिक ये अंकन किया गया है, इसीलिए ये सुप्रसिद्ध चित्रों में से एक मानी जाती है सुअर के आखेट का चित्र। और पूछ लिया जाता है कि सुअर के आखेट का चित्र कहाँ से प्राप्त होता है, तो भंडरिया से, और भंडरिया न दे तो सुरहो घाट को लगाइएगा। दोस्तों इसी सुअर के आखेट को हम लोग अगला या इसी को हम लोग नाम देते हैं घायल सुअर। इसको भी नोट करिएगा, क्योंकि तमाम ऐसे ऐसे लोग हैं जो कि नाम सुनते ही विचित्र हो जाते हैं। चाहे वो आपको कहे सुअर के आखेट का चित्र या आपको कहे कि घायल सुअर, ये दोनों चित्र एक ही है और ये चित्र प्राप्त होता है भंडरिया से। दूसरी अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें जो भंडरिया से प्राप्त होती है तो वो है, नोट करिएगा, अभिलेख और आलेखन। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आलेखन में जानते हैं कि तमाम प्रकार की लिपियों का, अभिलेखों में भी लिपियों का अंकन देखने को मिलता है। तो यही अभिलेख और आलेखन के जो साक्ष्य हैं वो भंडरिया से प्राप्त होते हैं। और यहाँ से जो लिपि प्राप्त होती है, ध्यान दीजिएगा, जो लिपि प्राप्त होती है, लिपि पूछ लिया जाता है कि लिपि किस प्रागैतिहासिक स्थल से प्राप्त होता है, तो वो भंडरिया है। और ये लिपि प्राप्त होने का जो समय माना जाता है वो नौवीं और दसवीं सदी का माना जाता है। इसको नोट करिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अभिलेख और आलेखन। तीसरा जो भंडरिया से प्राप्त होने वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है काकबर्न का नाम। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, जानते हैं कि जो जॉन कॉकबर्न थे, इन्होंने मिर्जापुर के क्षेत्रों में जो चित्र प्राप्त हुए थे इनको श्रेय दिया जाता है सर्वप्रथम। और ये काकबर्न का जो नाम है ये भंडरिया के शिला पर खुदा हुआ प्राप्त होता है।
इसलिए इनको याद रखिएगा कि काकबर्न का नाम किस शिला चित्र से प्राप्त होता है, तो वो भंडरिया का क्षेत्र था। और यहीं से जो चित्र हमें प्राप्त होते हैं, तमाम विद्वानों ने कहा कि ये सभी चित्र जो हैं वो 5000 ईसा पूर्व के माने जाते हैं। और इन क्षेत्र में लगभग 100 से ज़्यादा आप लोगों को चित्र प्राप्त होते हैं। और यहाँ के चित्रों का जो समय माना जाता है वो 5000 ईसा पूर्व अर्थात नौ पाषाण काल अर्थात उत्तर पाषाण काल के माने जाते हैं। तो ये रहा हमारा पहला पॉइंट भंडरिया का। अब हम लोग बात करेंगे दूसरे पॉइंट, वो है लिखनिया। इसको हम रफ कर देते हैं। दोस्तों अगला जो हमारा पॉइंट है वो है लिखनिया। तो लिखनिया जो है यहाँ से प्राप्त होने वाले इंपॉर्टेंट साक्ष्य हम लोग देखेंगे। सर्वप्रथम लिखनिया जो है वो गरई नदी के तट पर स्थित है, ये गरई घाटी पे है और यह एक छोटी सी पहाड़ी पर लिखनिया स्थित है। आज ये बहुत ही रमणीक स्थानों में से एक मानी जाती है। और ये लिखनिया जो है अहरौरा के पास में है और अहरौरा जो है ये मिर्जापुर क्षेत्र के अंतर्गत आता है। और यहाँ से प्राप्त होने वाले जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है लिखनिया से वो है बारह शिंगा का आखेट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है पहली पॉइंट। दूसरा यहां से प्राप्त होने वाला सांभर, सांभर का भी चित्र प्राप्त होता है। यहां से दोस्तों प्राप्त होने वाले हाथी पकड़ने का चित्र यहीं से प्राप्त होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखनिया है। ये जो हाथी पकड़ने का जो चित्र है यहां से प्राप्त हुआ है विद्वानों को, इनमें जो घुड़सवार हैं वो अपने पालतू हथनियों के साथ मिलकर ये जंगली हाथियों को पकड़ते हुए इन चित्रों में दिखाए गए हैं। तो पूछ लिया जाता है कि हाथी पकड़ने का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो वो लिखनिया से। सांभर के चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? लिखनिया से। बारहसिंघे का आखेट का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो लिखनिया से। लिखनिया किस नदी के तट पर स्थित है? गरई नदी के तट पर स्थित है। ये बहुत ही प्रमुख प्रागैतिहासिक क्षेत्र माना जाता है। नेक्स्ट अगर हम लोग पॉइंट पर बात करें तो अगला हमारा जो पॉइंट होगा वो हो जाएगा विजयगढ़ का दुर्ग। दोस्तों सभी पॉइंटों को नोट करिएगा। अगला जो हमारा पॉइंट होगा विजयगढ़, और विजयगढ़ ये जो है ये दुर्ग है।
और वर्तमान में ये जो विजयगढ़ है दोस्तों, वर्तमान में ये जो क्षेत्र है ये सोनभद्र का क्षेत्र है, सोनभद्र, इसको नोट करिएगा, ये सोनभद्र का क्षेत्र है। जब ये सोनभद्र मिर्जापुर से अलग नहीं हुआ था इसका जिला, तब ये मिर्जापुर के अंतर्गत आता था, परंतु जब ये सोनभद्र एक अलग जिला बन चुका है, ध्यान दीजिएगा, और इस जिले का अपना एक अलग ही अस्तित्व है और इसी जिले में, सोनभद्र जिले में ये विजयगढ़ का दुर्ग है। और इसी सोनभद्र में तमाम ऐसी ऐसी जो पहाड़ियां हैं जहां से हमें शैलचित्र प्राप्त होते हैं, उनके ऊपर भी बात कर लेते हैं जब आ चुका है। तो यहाँ पे सोनभद्र में एक हरनी हरण भी है, हरनी हरण, यहीं से रौप के चित्र प्राप्त होते हैं, यहीं से कंडाकोट के चित्र प्राप्त होते हैं और यहीं से बसौली के भी चित्र प्राप्त होते हैं। और ये भी जितने भी क्षेत्र हैं ये सभी सोनभद्र जिले के अंतर्गत आते हैं, न कि मिर्जापुर क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि जब ये मिर्जापुर से अलग नहीं हुआ था तब इसका अस्तित्व मिर्जापुर था। लेकिन वर्तमान में अगर ये बात करें, यहाँ पर नोट करिएगा, हम वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं क्योंकि एग्जामिनर वर्तमान से लेते हुए आप लोगों को अपडेट मैं कर रहा हूं। जैसे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रामगढ़ की पहाड़ी कहाँ पर स्थित है, तो आप लोग कितने लोग लगा देते हैं मध्य प्रदेश, परंतु वर्तमान में जो रामगढ़ की पहाड़ी है वो छत्तीसगढ़ में स्थित है, जो कि सरगुजा जनपद में स्थित है और बहुत ही फेमस रामगढ़ की पहाड़ी है। अगर वहीं पर पूछ लिया जाता है कि जो सिंघनपुर है वो कहाँ पर स्थित है, और आप लोग लगा देते हैं मध्य प्रदेश, लेकिन जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ नहीं बांटा गया था और अब छत्तीसगढ़ अलग राज्य है, मध्य प्रदेश अलग राज्य है, तो वर्तमान स्थिति को भी आप लोग ध्यान दिया कीजिए। तो जो सिंघनपुर है वर्तमान स्थिति में छत्तीसगढ़ का राज्य है, छत्तीसगढ़ के स्थलों में से एक माना जाता है और होशंगाबाद मध्य प्रदेश में स्थित है। उसी प्रकार से अगर हम लोग वर्तमान स्थिति में अगर अपडेट होते हैं तो जो हरनी हरण, विजयगढ़, घोड़मंगढ़, रौप, कंडाकोट, बसौली, ये जितने भी आदि तमाम शिला चित्र प्राप्त होते हैं वो सोनभद्र जिले के अंतर्गत आते हैं, इनको नोट करिएगा। तो हम लोग बात कर रहे थे विजयगढ़ दुर्ग के पास में जो बहुत ही फेमस और ये सोनभद्र का ही स्थल है जिसको हम लोग कहते हैं घोड़ मंगर।
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और काकबर्ण ने यहां से जो चित्र प्राप्त हुआ था वो था गैंडे के शिकार का चित्र, जो कि मैं आप सभी लोगों को इसके पहले भी बता चुका हूं। और यही चित्र को काकबर्ण ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी बंगाल में इसका प्रकाशन जब करते हैं तो उस प्रकाशन में यहां से प्राप्त होने वाले चित्र का वहां पर प्रदर्शन करते हैं। तो गैंडे के शिकार का जो चित्र है वो घोड़मंगल से प्राप्त होता है। और ये जो प्रकाशन करते हैं यहाँ से प्राप्त होने वाले चित्र का वो रेखा चित्र था। याद रखिएगा, रेखा चित्र का प्रकाशन अपने लेख में वो करते हैं। आप लोग बहुत ही बारीकी से, मैं तो यहाँ पर समय का अभाव होते हुए कुछ कुछ ही पॉइंट रख रहा हूं, लेकिन डिटेल में हम लोग व्यवस्थित बात अगर कभी करेंगे। तो ये रेखा चित्र था और यही एक चित्र जो गैंडे का है चित्र, इसको याद रखिएगा, यही चित्र आपको हरनी हरन से भी देखने को मिलता है। और यहाँ पर हरनी हरन की बात आई है तो हरनी हरन से प्राप्त होने वाले जो चित्र थे वो थे सांभर, और यहीं से हमें प्राप्त होता है बारह सिंघा। ये दोनों चित्र भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि काकबर्ण को प्राप्त हुआ था। तो ये था विजयगढ़ से रिलेटेड और सोनभद्र से रिलेटेड तमाम ऐसे पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। अगली जो हमारी पॉइंट होगी वो लोहरी होगी। लोहरी से तमाम इंपॉर्टेंट साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, आइए हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों जो लोहरी का तात्पर्य है, यहाँ से जो लौह से प्रदर्शित एक भाला प्राप्त हुआ था, याद रखिएगा, पूछ लेगा कि भाला का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ था, तो ये लोहरी से प्राप्त हुआ था। और लोहरी से एक अगला चित्र प्राप्त हुआ था कि बाघ का सामना। एक व्यक्ति है, बाघ के सामना करने का जो दृश्य है ये लोहरी से प्राप्त हुआ था। एक व्यक्ति है, उसके हाथ में एक जलती हुई मसाल है और वो व्यक्ति बाघ का सामना कर रहा है। तो यहाँ से जो चित्र प्राप्त हुआ है कि बाघ के सामना करने का जो दृश्य है वो कहाँ से प्राप्त हुआ था, तो वो लोहरी से प्राप्त हुआ था। इसको, इन दोनों पॉइंटों को नोट करिएगा। अगला जो हमारा पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है बिंडम। और ये बिंडम जो है एक बहुत ही फेमस, याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है कि उत्तर प्रदेश का वह कौन सा स्पॉट है जो एक बहुत ही फेमस पिकनिक स्पॉट है। याद रखिएगा ये है पिकनिक स्पॉट।
इसको नोट करिएगा। बहुत ही फेमस रमणीक स्थान है दोस्तों बिंडम, और ये मिर्जापुर क्षेत्र के अंतर्गत आता है। यहां से जो प्राप्त होने वाला अगला जो पॉइंट है वो है गाड़ी, अर्थात पहिएदार जो गाड़ी के जो साक्ष्य प्राप्त होते हैं वो यहीं से बिंडम से प्राप्त होते हैं। तो इन सबको याद रखिएगा कि पहिएदार गाड़ी कहाँ से प्राप्त होता है, तो वो बिंडम से प्राप्त होता है। अगली जो हमारी पॉइंट होगी दोस्तों वो होगी कोहबर। कोहबर बहुत इंपॉर्टेंट है। कोहबर से जो हमें प्राप्त होने वाले जो इंपॉर्टेंट हैं उनमें जो है खांडेधारी युवक, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चित्र है, खांडेधारी युवक का चित्र, जो कि कोहबर से प्राप्त होता है। और यहीं से दोस्तों नोट करिएगा, तलवार लिए दो वीर, ये दोनों चित्र कोहबर से प्राप्त होते हैं। खांडेधारी युवक और तलवार लिए दो वीर बहुत ही इंपॉर्टेंट चित्र प्राप्त होते हैं और वो कोहबर से प्राप्त होते हैं। और यहीं से जो है कोहबर से दिव्य मानव आकृतियों का भी चित्र हमें देखने को मिलते हैं। तो ये सभी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे ये मिर्जापुर क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले तमाम चित्र थे, जो कि अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होते हैं। ये चैप्टर बहुत ही लंबा है, परंतु आप सभी लोगों को शॉर्ट में मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, आप लोग इन सभी पॉइंटों को ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों आज के टॉपिक में हम लोगों ने उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर क्षेत्र से प्राप्त होने वाले प्रागैतिहासिक शैल चित्रों के ऊपर चर्चा किए, और अगर यहाँ से कुछ पॉइंट छूट रहे होंगे तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। मैं नेक्स्ट पॉइंट में अगर उचित होगा तो मैं उस पॉइंट पर आप लोगों को डिस्कस करूंगा, और नहीं तो हमारी जो अगली क्लास होगी वो मध्य प्रदेश से प्राप्त होने वाले प्रागैतिहासिक शैल चित्रों के ऊपर होगी। और मध्य प्रदेश के वो तमाम ऐसे ऐसे प्रमुख प्रागैतिहासिक स्थल हैं जहां से तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप होते हैं, जैसे आप लोगों के होशंगाबाद हो, आदमगढ़ की पहाड़ियाँ हो, महादेव की पहाड़ियाँ हो, या भीमबेटका की गुफाएं हैं, पंचमढ़ी की गुफाएं हैं आदि तमाम ऐसे ऐसे भोपाल का जो क्षेत्र है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में मध्य प्रदेश को कवर करेंगे और आज के टॉपिक में हम लोग यहीं पर रखेंगे। अगर किसी भी पॉइंट में दिक्कत हो या कोई क्यूरी हो तो आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, आप लोग टच करके मुझसे अपने प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं। तो आज के क्लास को हम लोग यहीं रखते हैं, तब तक के लिए thank you दोस्तों, हैप्पी न्यू ईयर।